हाय चला, सबको मेरा नमस्कार है। कल मैं 12 नंबर वीडियो नहीं कर पाया था क्योंकि लाइन का कनेक्शन जो एरर था वो सर्वर का एरर हो जाता है। कभी-कभी ऐसा होता है सर, आगे से ये ध्यान रखेंगे कि अगर सर्वर का एरर होता है और मैं क्लास ले रहा हूं और बीच में क्लास आपकी कट जाती है तो आपको सर करना ये है कि टेलीग्राम से जो आप जुड़े हुए हैं तो क्या मैं अगले पांच मिनट में लाइव आने वाला हूं या नहीं आने वाला हूं, या मैं रिकॉर्डेड वीडियो डाल दूंगा, दो में से कोई एक काम करूंगा। अगर कनेक्शन तुरंत ठीक हो जाता है तो मैं फिर से लाइव आ जाऊंगा, या कनेक्शन ठीक नहीं होता है तो SK jha पीडीएफ वाले टेलीग्राम चैनल पे मैं बता दूंगा, जिसपे पचास हजार प्लस मेंबर है, वही मेरा चैनल है, उसमें मैं बता दूंगा कि मैं रिकॉर्डेड वीडियो कब तक डाल दूंगा उसके बाद का। क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो रहा है सर इधर एक दो दिन से कि सर्वर का प्रॉब्लम होने के कारण लाइन बीच में कट जाता है, तब उसमें गुरुजी का क्या गलती है चला, कहीं ना कहीं ऐसा हो ही सकता है और ये नेटवर्क प्रॉब्लम कभी-कभी ऐसा हो जाता है, तो इसके लिए सर हम तहे दिल से हम ही सॉरी हैं। आपको क्या करना है, दो ऑप्शन है आपके पास, या तो पांच मिनट वेट कीजिए, अगर कट जाता है तो फिर से मैं लाइव आ जाऊंगा, और या नहीं तो आपको हम अगले दिन तक उसका रिकॉर्डेड वीडियो उसके बाद का मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो आते हैं सेट नंबर बारह, जो कि हमारा सात नंबर क्वेश्चन तक हुआ था, सात नंबर क्वेश्चन तक हमारा हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर सात में चल, आठ के में चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर आठ में चलते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है सर कि जीरो डिग्री सी से दस डिग्री सेंटीग्रेड, कितना डिग्री से, से कितना डिग्री सेंटीग्रेड, कहता है जीरो डिग्री सी से दस डिग्री सेंटीग्रेड ताप बढ़ाने में आयतन क्या होगा, यही ना कह रहा है। इसके लिए चला तुमको क्या करना है, दो ग्राफ याद रखना है। एक ग्राफ ऐसा होगा, ध्यान दीजिएगा, इस सर पानी के लिए, पानी का असामान्य प्रसार होता है, ये पानी के लिए है, किसके लिए है, पानी के लिए है। तो पानी का असामान्य प्रसार कुछ इस कदर होता है। इधर हम लोग लेते हैं आयतन, आयतन, और इधर हम लोग लेते हैं सर तापमान। और अगर हम अदर एंड में चलते हैं तो एक साइड यहां लेते हैं हम सर घनत्व, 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 और इधर लेते हैं हम लोग सर तापमान, ठीक है। तो अब ध्यान दीजिएगा, अगर हम इसको ऐसे लेते हैं, ध्यान दीजिएगा ऐसे, तो ये हमारा हो जाता है चार डिग्री सेंटीग्रेड। और अगर इसका घनत्व का ग्राफ की बात करोगे तो घनत्व का ग्राफ ऐसे होता है, तो ये होता है हमारा चार डिग्री सेंटीग्रेड, ये तापमान हो जाता है हमारा, ध्यान दीजिएगा, ये तापमान जो है वो हो जाता है हमारा कितना डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये तापमान हो जाता है हमारा चार डिग्री सेंटीग्रेड। अब ध्यान दीजिएगा, अगर ये मान लीजिए जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है यहाँ पर, ये दो डिग्री सेंटीग्रेड है, और ये कहीं ना कहीं छह डिग्री सेंटीग्रेड है, और ये कहीं ना कहीं आठ डिग्री सेंटीग्रेड है। अगर मान लीजिए ये कहीं ना कहीं दस डिग्री सेंटीग्रेड है, दस है, ये कहीं ना कहीं सर दो डिग्री सेंटीग्रेड है, ये कहीं ना कहीं मान लीजिए दस डिग्री सेंटीग्रेड है। तो आप ध्यान दोगे तो ज़ीरो से चार की ओर आयतन घटता है और चार के बाद बढ़ता है। और ज़ीरो से चार में घनत्व तो अगर कहोगे तो बढ़ेगा और उसके बाद चार के बाद घट जाता है। यानी अगर न्यूनतम घन आयतन की बात करें, आयतन न्यूनतम होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड। आयतन न्यूनतम कितना डिग्री सेंटीग्रेड? तो कहेंगे चार डिग्री सेंटीग्रेड। और यहीं अगर घनत्व की बात करें चला तो घनत्व अगर हम महत्तम की बात करें, घनत्व महत्तम की बात करें तो यह भी होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड। एक सौ बार का पूछा हुआ क्वेश्चन है कि आयतन कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर न्यूनतम होता है और घनत्व कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर महत्तम होता है। जितना पर आयतन न्यूनतम होगा उतने पर घनत्व महत्तम हो जाता है। क्यों ऐसा होता है? तो चला रे भाई रे, घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान, द्रव्यमान बटे आयतन। आयतन बढ़ेगा तो घनत्व घटेगा, आयतन घटेगा तो घनत्व बढ़ेगा, इसीलिए उल्टा होता है। ये ग्राफ ऐसे है, ये ग्राफ ऐसे है। तो जब ये तुम्हारा चार डिग्री सेंटीग्रेड से इधर का एक वैल्यू दे, चार डिग्री सेंटीग्रेड से उधर का वैल्यू दे, तो कहना ज़ीरो से चार तक या दो से चार तक या तीन से चार तक आयतन घटेगा और चार के बाद पांच तक, छह तक, सात तक, आठ तक, नौ तक, दस तक बढ़ेगा। और घनत्व तो अगर कहेगा तो ज़ीरो से चार तक कहेंगे बढ़ेगा और चार के बाद कहेंगे घटेगा। तो जल्दी से लिख लो, you will get, जल्दी से लिख लो, स्टॉप करके वीडियो तुम लिख सकता है इसमें, इसलिए हम ज्यादा टाइम नहीं देंगे तुमको। अब यहां आ जाओ, कहता है जीरो से दस डिग्री से ताप बढ़ाने पर आयतन, तो आयतन का ग्राफ चला ऐसा होता है। आयतन का जो ग्राफ होता है वो कुछ इस कदर होता है, ये चार डिग्री सेंटीग्रेड हो गया और ये हमारा आयतन हो गया, आयतन, और ये हमारा तापमान हो गया, भाई मेरा तापमान हो गया। तो जीरो से चार तक, जीरो से दस तक, यहाँ कहीं ना कहीं जीरो डिग्री सेंटीग्रेड और यहाँ कहीं ना कहीं चला कितना है, दस डिग्री सेंटीग्रेड है। तो जीरो से दस तक पहले आयतन घटेगा, अब फिर आयतन क्या होगा, बढ़ेगा। तो कहता है घटता है बढ़ता है, पहले घटता फिर बढ़ता, आंसर पहले घटता फिर बढ़ता, ठीक है, you will get the answer. अब आते हैं चला क्वेश्चन नंबर नौ पे। कहता है N H four whole two S O four के एक अणु में कितने परमाणु, कुछ नहीं है चला। अगर तत्व कहे, तत्व या यौगिक कहे तो इसमें कहे परमाणुओं की संख्या, परमाणु की संख्या, तो चला की करना है, जैसे हाइड्रोजन अकेले है तो एक परमाणु, हाइड्रोजन दो गो है तो दो गो परमाणु, अगर N2 है तो दो गो है तो दो गो परमाणु, अगर चला H2SO4 है, H2SO4 है तो चार एक पांच दुई सात परमाणु रे चला।
और अगर NH4 whole two SO4 है, NH4 whole two SO4 है, इसमें कहेगा चला परमाणुओं की संख्या NH4 whole two SO4 है, तो देखो कैसे गिनेंगे, चार एक पांच, और यहां हो जाएगा चार एक पांच और दूनी दस, एक ग्यारह, चार पंद्रह। ध्यान देना, एक चार पांच और पांच दूनी दस, एक ग्यारह, चार पंद्रह। नहीं बुझले? अगर मान लो दे दे ए बी हॉल के पावर टू, यहां तीन दे दे, तो कहेंगे तीन एक चार, आई पूरे से दुई से गुना आठ। अगर दे दे तुमको X two Y three whole to the power whole के टू, तो कहेंगे तीन आ दुई पांच, आई पूरे के गुना दुई तो दस। वैसे ही कर रहे हैं, देखो चार एक पांच आ पूरे के गुना दुई तो दस, एक ग्यारह, चार पंद्रह। आंसर हो जाता चला कितने, आंसर हो जाता है पंद्रह। तो देखो पंद्रह। अगर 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 मान लो यहां पर और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड अगर हमको करता है, C A three P O four whole two अगर देगा तो क्या करेंगे, परमाणु की संख्या तीन को तो यहां है, यहां करेंगे चार एक पांच आ पांच दूनी दस आ तीन तेरह इज द आंसर. चार एक पांच आ पांच दूनी दस आ दस आ तीन तेरह, तो बता आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह is the answer. N H four whole two S O four answer हो जाएगा तुम्हारा पंद्रह। इसको तुम स्टॉप करके लिख लेना। अब अगले में चलते हैं चला, तो आंसर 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 कहता है C A three P O four whole two. फिर वही बात तुमको हम बोले प्रैक्टिस करने के लिए हमारी सीढ़ी सेट है कि किसके बाद क्या हमको प्रैक्टिस करवाना है। देखो चार एक पांच, अब पांच दूनी दस, अब दस तीन तेरह, आंसर तेरह। पिछला के आंसर कितने था रे, पिछला के आंसर कितने था, पिछला के आंसर था पंद्रह। वेरी गुड। एक और आंसर कितने है चला तेरह। कैसे, चार एक पांच, पांच दूनी दस और दस तीन तेरह। You will get the answer. अगला अगर कह दे मान लो N H two C O N H two, ये तो आसान है, एन एच टू सी ओ खाली गिनना ही तो है, दुई एक तीन एक चार एक पांच दुई सात एक आठ, आंसर हो जाता है आठ। तो पा, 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 पा। चला सिर्फ पढ़ाई करना है, कोई फालतूगिरी नहीं, क्योंकि इसके बाद जिंदगी में जे दिल करेगा वो करना है अभी, लेकिन कुछ भी एक भी मिनट तुमको अपना बर्बाद नहीं करना है। तो आते हैं चला अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा क्यूप्रस ऑक्साइड में कॉपर की संयोजकता। तो हम एक थ्योरी देते हैं चला, कहा कि तू हमारी जान है। अगर मान लो A L two O three दे, इस टाइप का क्वेश्चन अभी खूब खूब पूछ रहा है। अगर A L two O three दे तो अल्युमिनियम की संयोजकता अगर कहे ना चला, अल्युमिनियम की संयोजकता अगर कहेगा, अल्युमिनियम की संयोजकता कहेगा तो इसकी संयोजकता इस पर होती है, तो एक मत देखो, एक देखो तीन। अगर ऑक्सीजन की संयोजकता कहे, ऑक्सीजन की संयोजकता कहे ऑक्सीजन की संयोजकता इस पर होगी तो दुई। ध्यान देना, अल्युमिनियम की संयोजकता अगर कहेगा तो अल्युमिनियम की संयोजकता तीन, ऑक्सीजन की संयोजकता अगर कहेगा तो ऑक्सीजन की संयोजकता इस पर होती है दो। ठीक है, मतलब इंटरचेंज होता है। जैसे अगर तुमको कह दे N H two, N H two में कह दे नाइट्रोजन की संयोजकता, तो ओकरा पर मत देखो, ओकर पड़ोसिया पर देखो। नाइट्रोजन की संयोजकता एकरा पर मत देखो, एकरा पर देखो दुई। आ कहे हाइड्रोजन की संयोजकता तो एकरा पर मत देखो, एकरा पर देखो एक। You will get the answer. इसको तुम लोग लिख लेगा, स्टॉप करके वीडियो लिख लेगा भाई मेरा। और अगर, अगर CuO की में Cu की संयोजकता कहे, क्यूप्रस ऑक्साइड कहते हैं इसको। चलो क्वेश्चन पे चलते हैं। यहां कह रहा है क्यूप्रस ऑक्साइड, क्यूप्रस ऑक्साइड का फॉर्मूला CuO है। इसमें अगर Cu की संयोजकता कहता है रे भाई हमर खाली पढ़, बाद बाकी कुछ नहीं कर, तीन महीना तोरा पास टाइम है। चला फाउंडेशन भी हम बहुत जल्द ला रहे हैं आप लोगों के लिए, जिन बच्चों को जरूरत होगा थोड़ा बहुत भी अगर आप हमको दे पाइएगा जिससे हम अपना सर सब कुछ चला पाए तो मेरे लिए वही काफी है। लेकिन सर पढ़िए और कुछ नहीं कीजिए सर, क्योंकि पापा मम्मी से बढ़ के अब आपके लिए यही तीन महीना है पापा मम्मी के लिए कुछ करने का। आज तक पापा मम्मी ने आपसे एक एक छींक को ध्यान में रखा है, आज आपको उनके, उनको ध्यान में रखते हुए पढ़ना है। इसलिए अगर नहीं पढ़ते हैं तो आपसे बड़ा गुनहगार कोई नहीं है। तो सी you copper की संयोजकता एकरा पर होगी तो एकरो पर एक है, एकरो पर एक है। ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी होगी तो चला एक होगी। तो बताइए यहाँ क्यूप्रस ऑक्साइड में कॉपर की संयोजकता कहेंगे एक होगी। अब सेम टाइप का क्वेश्चन, इसको तुम वीडियो स्टॉप करके भी रोक सकता है। NH3 में नाइट्रोजन की संयोजकता, हाय अल्लाह हाय अल्लाह, NH3 में नाइट्रोजन की संयोजकता, तो जैसे कहेगा नाइट्रोजन की संयोजकता हमको चला दूसरे पर देखना है तो दूसरे पर नाइट्रोजन की संयोजकता इस पर मत देखो, इस पर देखो तो तीन हो जतो। हाइड्रोजन की संयोजकता, हाइड्रोजन की संयोजकता इस पर मत देखो, इस पर देखो तो एक हो जाएगा। You will get the answer. अब जल्दी से लिख लो, हो गया। अब आते हैं चला तेरह नंबर क्वेश्चन पे। कहता है डैश को पचाने के लिए शाकाहारी को लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है। चला रे, ये जो शाकाहारी है ये घास खाता है, गैया देख रहा है, ये घास खाता है, घास में होता है चला सेलुलोज। यही सेलुलोज जो होता है इस सर एक प्रकार का फाइबर है, जैसे कब सेलुलोज एक प्रकार का तंतु कह सकते हैं जो ऐसे पचता नहीं है। इसीलिए चूंकि छोटी आंत में भोजन पचता है, इसका छोटी आंत जो है ना इंटेस्टाइन बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ा। और जबकि एक और देखना है, ये शेर है, एक और इतनी बड़का होता है, कहने गया हे इतनी बड़का है हे आइए एक और देखो, यहाँ से शुरू होता है गाय के शाकाहारी क्या यहाँ तक आता है। इसके पास बहुत बड़ा होता है इसलिए क्योंकि चला घास फूस खाता है, इसमें सेलुलोज होता है, पेड़ पत्ते पत्ते खाते हैं, इसमें सेलुलोज होता है। सेलुलोज को पचाने के लिए एक लंबा सा छोटी आंत की आवश्यकता होती है। तो कहता है डैश को पचाने के लिए शाकाहारी, शाकाहारी मतलब गैया, लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है क्लोरोप्लास्ट को, नहीं चला सेलुलोज को, कहेंगे हाँ चला, कार्बोहाइड्रेट को नहीं, प्रोटीन को नहीं, आंसर होगा सेलुलोज। क्यों? क्योंकि कह देंगे सेलुलोज, सेल्यूलोज घास में पाया जाता है, पाया जाता है। You will get the answer. अगला, अगला कहता है चला विलवनीकरण, विलवनीकरण डिसलिनेशन क्या है? ये चला ना बड़ा अजीब क्वेश्चन है, कहीं लिखल नहीं है, लेकिन है तो है। लेकिन मेरी जो किताब आ रही है उसमें हम ऐड कर दिए हैं ताकि तुमको दिक्कत नहीं हो। हर लगभग वो थ्योरी ऐड किए हैं जो तेरे लिए चला नया होगा। कहते हैं विलवनीकरण या डिसलिनेशन क्या है? यह पर्यावरण की सफ़ाई की प्रक्रिया है, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें नमकीन पानी से खनिज पदार्थ को अलग किया जाता है। देखो तुम्हारे सामने है, यहाँ से ओशियन का पानी लिए, ला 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 ला, यहाँ से चला ओशियन का पानी लिए, और लेने के बाद ये पानी जब यहाँ गया तो इससे खनिज साल्ट और मिनरल्स यहाँ अलग हो जाता है और शुद्ध पानी यहाँ चला जाता है। ध्यान देना चला, अगर हम यहाँ से पानी लिए तो लेने के बाद साल्ट और मिनरल्स यहाँ अलग हो जाता है यहाँ कंटेनर में, और फ्रेश वाटर इधर चला जाता है। ये क्या है? यही है विलवनीकरण। विलवनीकरण कहते हैं यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें नमकीन पानी यानी ओशियन का पानी को खनिज पदार्थ से अलग करते हैं, इस खनिज पदार्थ को यहाँ और समुद्र फ्रेश वाटर को यहाँ ले आते हैं। यही है चला वल्वनीकरण। कहता यह कैसीन हटाने की प्रक्रिया या सड़क क्षय की प्रक्रिया नहीं चला, मामला गड़बड़ है। अगले में चलें। अगला कहता है निम्नलिखित में से कौन सा पानी के साथ कैल्शियम की अभिक्रिया के लिए सही नहीं है? जैसे चला कैल्शियम कहे ना, कैल्शियम बोले तो चूना की बात करना, कैल्शियम बोले तो किसकी बात करना? चूना। अब बता चला चूना प्लस पानी जो है ये धीमी गति से अभिक्रिया करता है कि तीव्र अभिक्रिया है? बहुत तेजी से अभिक्रिया करता है। कभी डाल के देखना चूना में पानी बहुत तीव्र गति से अभिक्रिया करता है। आई क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा पानी के साथ कैल्शियम की अभिक्रिया के लिए सही नहीं है? तो कहता है सही नहीं है भैया, ये कहता है अभिक्रिया की तीव्रता कम होती है। नहीं रे भैया, अभिक्रिया की तीव्रता बहुत ज्यादा होती है। जैसे चूना पानी मिले खोला लगता है भयानक।
अब कहता है कैल्शियम तैरना शुरू कर देता है। अरे चला, कहता है सही नहीं है, कैल्शियम तैरना शुरू करता है, चूना जितना भी होगा वो तैरना शुरू कर देता है। तुम कभी दे के देखना, जैसे देगा वो ऊपर की ओर आना शुरू कर देता है, खोलने लगता है। अब कहता है निकलने वाली उष्मा कम होती है, बाप रे बाप, कभी डाल के देखना, जैसे कैल्शियम जल से अभिक्रिया करेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस जल, अब प्लस हीट जनरेट होगा। ये बहुत अधिक मात्रा में उष्मा जनरेट करता है। कभी चूना पानी मिलाया होगा तो थोड़ा पता होगा। H2 gas निकलता है, एकदम सही बात है, देख लीजिए आपके सामने है H2 gas निकलता है। ये ऑप्शन यहां गया, ये ऑप्शन यहां गया, और जल्दी से सर आप अपना सॉल्यूशन लिख लीजिए। चूना प्लस पानी लिख लीजिए, तीव्र अभिक्रिया है। उसके बाद ये रिएक्शन लिखिए, इसका मतलब हाइड्रोजन गैस भी निकलता है, हीट भी जनरेट होता है, सही बात है। कहता है H2 gas निकलता है, एकदम सही बात है। निकलने वाली उष्मा कम होती है, सर निकलने वाली उष्मा कहता है कौन सही नहीं है, निकलने वाली उष्मा कम होती है, बहुत ज्यादा नहीं होती है, मतलब कम ज्यादा का मतलब ज्यादा मतलब बहुत ज्यादा का बात कर रहा है, उतना ज्यादा नहीं होता कि तू खाना पीना पका लेगा, लेकिन कम होता है। अब बहुत ज्यादा नहीं होता है, यहां देखो थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्शन हो जाता है। अगर बहुत ज्यादा अब किस सेंस में कह रहा है, जैसे अगर हम धीरू भाई अंबानी से कंपैरिजन करेंगे तो उसके तुलना में हम लोग भिखमंगा हैं, लेकिन अगर हम एक भिखमंगे से तुलना करेंगे तो उसकी तुलना में हम बहुत अमीर हैं। यहाँ कम ज्यादा का हम कह रहे हैं कि टेम्परेचर जनरेट होता है, लेकिन बहुत ज्यादा जनरेट नहीं होता है, नॉर्मल टेम्परेचर ही जनरेट होता है। अगर ऐसा होता चूना पानी खोलते रहता उसमें हम हाथ दे पाते, हाथ उसके अगल बगल में ले जा पाते क्या? लेकिन ले जा पाते हैं। इसका मतलब बहुत ज्यादा टेम्परेचर जनरेट नहीं होता। H2 gas निकलती है, ये भी सही है। कहता है कौन सही नहीं है, कहता है विक्रिया तीव्र की तीव्रता कम होती है, तुम कभी डाला होगा देखना विक्रिया की तीव्रता बहुत ज्यादा होती है, जैसे डालोगे खोलना शुरू कर देता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। चला अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम से बना होता है? तो चला रे, दांत जो है, ये दांत कैल्शियम से बना होता है, ये जो दांत है तुम्हारा कैल्शियम से बना होता है। दांत में कैल्शियम होता है, इनामेल, डेंटाइन, बोन, इस सब में ई एच ए कुछ खास नहीं है। कहते हैं ये उस दांत का ही एक हिस्सा है, कंपोनेंट्स है। कैल्शियम सबसे ज्यादा इनामेल में छत्तीस दशमलव पांच होता है, डेंटाइन में पैंतीस दशमलव एक, चौंतीस, मतलब तुम अगर कुल मिला के परसेंटेज देखोगे सबसे ज्यादा कैल्शियम ही का होता है। ये परसेंटेज कहेगा मास्टर बार याद रखना नहीं, कभी कभी कैल्शियम के अलावा कैल्शियम ऑप्शन में नहीं रहता है, उस टाइम में फास्फोरस आंसर होगा, इसका ध्यान रखना है, क्योंकि कैल्शियम के बाद उससे कम परसेंटेज में फास्फोरस रहता है। बाद बाकी देखो सत्रह है, सीधे एक हो जाता है। तो सर कहीं ना कहीं टोटल इंग्रेडिएंट है, इस सबको ध्यान में नहीं रखना है, खाली तुमको यह ध्यान रखना है कि सबसे ज्यादा कैल्शियम, कैल्शियम नहीं रहता फास्फोरस। क्यों? क्योंकि दांत में ऐसे भी सर उसके सामने लिख लेना C A three P O four whole two. कुछ बच्चों का कंप्लेन है कि सर जीरोक्स करवाने जाते हैं ना तो वो काला वाला का प्रिंट ज्यादा मांगता है वगैरह वगैरह, सबको हम सफेद कर देना, तुमको एकदम दिक्कत नहीं होगा, ठीक है ना। हम अपना नाम का जो वो वाटर मार्क रहता है उसको भी हटा देते हैं, हमको नाम भी नहीं चाहिए, तुमको दिक्कत नहीं होना चाहिए। वाटर मार्क भी हटा देंगे ताकि तुमको जीरोक्स वाला प्रिंट निकालने में आसानी से दे दे, क्योंकि उसका इंक ज्यादा खर्च होता है। कहते हैं निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम से बना होता है? दांत चला कैल्शियम से बना होता है, लेकिन फास्फोरस से भी बना होता है। तो अगर कैल्शियम ऑप्शन में रहे ना रहे तो आंसर फास्फोरस मारना, क्योंकि कैल्शियम के बाद दूसरा हाईएस्ट परसेंटेज फास्फोरस कराता है, इसीलिए हम परसेंटेज का लिस्ट दिए, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। तो आंसर हो जाएगा phosphorus. The next one is question number है चला अगला, वह रासायनिक बंध कौन सा है जिसमें परमाणुओं के संयोजन से अणुओं का निर्माण होता है? यही ना क्वेश्चन है। कहता है वह रासायनिक बंध कौन सा है जिसमें परमाणुओं के संयोजन से अणुओं का निर्माण होता है। तो चला बता आंसर की हो जाएगा। परमाणुओं के संयोजन से अणु का निर्माण होता है। चला ये नाभिक है, इन नाभिक में रहता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है। इलेक्ट्रॉन पर होता है निगेटिव चार्ज और प्रोटॉन पर होता है पॉजिटिव चार्ज। तो इन नाभिक में जो बल लगता है इन न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच, ये बल होता है चला नाभिकीय बल। कौन बल होता है? ना, ऐसे ही फिगर बना के तुम भी लिखेगा अपने नोटबुक में। आई प्लस और माइनस के बीच जो बल लगता है चला, ये वैद्युत स्थैतिक बल होता है, क्योंकि चार्ज है, वैद्युत स्थैतिक बल होता है। अगर तुमको कहे, ध्यान देना, कहे रासायनिक बंध में कौन सा है जिसमें परमाणुओं के संयोजन से अणुओं का निर्माण, ये चला इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जब आपस में संयुग्मित होते हैं तभी आपका अणु का निर्माण होता है, इसे हम विद्युत स्थैतिक बल कहेंगे। अगर आपको कह दे कि बताओ न्यूट्रॉन और प्रोटॉन आपस में किस बल द्वारा जुड़े होते हैं, तो कहेंगे नाभिकीय बल के द्वारा। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन किस बल के द्वारा? नाभिकीय बल के द्वारा। कहेगा प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन किस बल के द्वारा, तो कहेंगे वैद्युत स्थैतिक बल के द्वारा। और कहेगा बताओ इस अणु का संयोजन किसके द्वारा हुआ, तो कहेंगे वैद्युत स्थैतिक बल के द्वारा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन बांधे हुए रहता है प्रोटॉन को, इसीलिए आंसर होगा यहां वैद्युत स्थैतिक बल। नाभिकीय बल नहीं होगा। नाभिकीय बल कहां होगा? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच लगने वाला बल नाभिकीय बल होगा। लघु रेंज गुरुत्वीय बल का तो यहां सवाल ही पैदा नहीं उठता है। तो आंसर हो जाएगा चला, अगर यही कह देता न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच लगने वाला बल, तो कहते भैया नाभिकीय बल। वैद्युत स्थैतिक बल कहेगा तो इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन के बीच, चूंकि एक पर प्लस चार्ज एक पर माइनस चार्ज है, इसलिए विद्युतीय बल हो जाएगा। हो गया। इसको चला स्टॉप करके तुम लिख लेगा, ऐसा ही फिगर बना लेगा, एक नाभिक बना देगा, एक इलेक्ट्रॉन बना देगा, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन यहां लिखना विद्युत स्थैतिक बल और न्यूट्रॉन प्रोटॉन लिख लेना नाभिकीय बल। The next कहता प्राय धनावेशित तत्व, चला एकदम आसान है। तत्व की अगर हम बात करें तो तत्व तीन प्रकार के होते हैं आवेश के अनुसार। एक होता है धन आवेशित, एक होता है भाई मेरा ऋण आवेशित, और एक होता है भाई मेरा उदासीन। ध्यान देना, ना त्याग ना ग्रहण करेगा। तो जिसके बाह्यतम कक्षा में, जिसके बाह्यतम कक्षा में, बाह्यतम कक्षा में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन होगा, वो धन आवेश का निर्माण करेगा। और जिसके बाह्यतम कक्षा में, जिसके बाह्यतम कक्षा में, बाह्यतम कक्षा में, कक्षा में पांच छ सात आठ इलेक्ट्रॉन, आठ नहीं, आठ नहीं, आठ नहीं, पांच छ सात इलेक्ट्रॉन रहेगा, वो ऋण आवेश का निर्माण करेगा। पांच छ सात इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन होगा, वो ऋण आवेश का निर्माण करेगा। इलेक्ट्रॉन होगा, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन होगा, वो धनावेश का निर्माण करेगा। ध्यान देना, जिसके बाह्यतम कक्षा में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन होगा वो धनावेश का निर्माण करेगा, जिसके बाह्यतम कक्षा में पांच छह सात इलेक्ट्रॉन होगा वो ऋणावेश का निर्माण करेगा। और उदासीन कौन होगा? न त्याग न ग्रहण, जिसके बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होगा, जिसके बाह्यतम कक्षा में, बाह्यतम खाली पढ़ना है चला और कुछ नहीं करना है, जिसके बाह्यतम कक्षा में, जिसके बाह्यतम कक्षा में, जिसके बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होगा, आठ इलेक्ट्रॉन होगा, न त्याग करेगा न ग्रहण करेगा। जल्दी से लिख लो। चार वाला त्याग भी कर सकता है, ग्रहण भी कर सकता है। एक दो तीन होगा तो त्याग करेगा और त्याग करेगा धनावेशित बनाएगा। जिसके बाह्यतम कक्षा में पांच छह सात होगा, ग्रहण करेगा, ऋणावेशित बनाएगा। आठ वाला ना त्याग करेगा ना ग्रहण करेगा। और चार वाला की अगर हम बात करें तो त्याग भी सकता है, त्याग भी सकता है, सकता है और ग्रहण भी कर सकता है, और ग्रहण भी कर सकता है, ग्रहण भी कर सकता है। त्याग भी सकता है और ग्रहण भी कर सकता है, त्याग भी सकता है और ग्रहण भी कर सकता है। राइट इट डाउन, इसको आप स्टॉप करके लिख लीजिएगा। प्रायः धनावेशित तत्वों की संयोजकता, धनावेशित होगा तो बाह्यतम कक्षा में एक दो तीन में से कुछ होगा। देखो तो एकरा में दो है, तीन चार तीन दो है, एक दो तीन है। कहता है प्राय धनावेशित तत्वों की संयोजकता होती है, तो संयोजकता या तो एक होगी ना तो दो होगी ना तो तीन होगी। तो बता आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन, देखो कहने है, D number is the right answer. ये जो बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉन है यही संयोजी इलेक्ट्रॉन होता है, वही संयोजकता होता है अगर एक दो तीन होता है। और नहीं अगर ऋण आवेश के लिए कहेगा तो एकरा में आठ में से घटा देते हैं। ये तोरा थ्योरी नहीं अभी समझ में आएगा, हम एगो संयोजी इलेक्ट्रॉन संयोजकता अलग से लेके आएंगे तभी समझ में आएगा, नहीं तो मामला फंसा दोगे तुम लोग। कोशिश करते हैं सर अगली कक्षा में, आज की नहीं अगली कक्षा में हम याद रहेगा तो हम जल्द ही संयोजी इलेक्ट्रॉन संयोजकता आपका क्लियर कर देंगे।
अगला अगला कहता चला सामान्य मानव रक्त है, तो चला मानव रक्त ये कुछ पीएच है जो तुमको याद रखना चाहिए। सामान्य मानव रक्त का पीएच होता है सात दशमलव चार, सात दशमलव चार होगा तो ऑब्वियसली सर अगर सात से अधिक होगा तो क्षारीय होगा और सात से कम होगा तो अम्लीय होगा। तो बताइए सात से अधिक सात दशमलव चार होता है, सात से अधिक होगा तो क्षारीय होगा, क्षारीय होगा तो आंसर हो जाएगा थोड़ा क्षारीय होता है, और अगर सात से कम होगा तो अम्लीय। लेकिन एक जगह आप फंस जाएगा, लार का पीएच मान 6.5 टू 7.5 होता है, लेकिन ये होता अगर देखिएगा 6.5 हो गया सात से कम और 7.5 हो गया सात से अधिक, 6.5 सात से कम हो गया और 7.5 सात से अधिक हो गया, तब तो अम्लीय क्षारीय दोनों हो गया। नहीं, यहां पर लिख लेंगे कि अम्लीय होता है। कैसा होता है चला, अम्लीय होता है। लार जो है अम्लीय होता है, इसको अलग से लिख लीजिए, नहीं तो लार का पीएच देखिएगा सब किताब में लिखा 6.5 टू 7.5, तो आप कहिएगा 6.5 सात से इधर हो गया सर अम्लीय हो गया, और सेवन सिक्स पॉइंट फाइव लगभग यहां होगा, और 7.5 लगभग यहां होगा, तो आप कहिएगा सात से इधर है सर तो क्षारीय हो गया, सात से इधर भी है तो सर अम्लीय हो गया। नहीं, आ, अगर 6.5 होगा तो ये कंप्लीट अम्लीय होता है, इसका प्रॉपरली ध्यान रखना है, मामला गड़बड़ाता है यहीं पे। और अगर मानव शरीर के रक्त का पीएच कहेगा सात दशमलव चार हो जाएगा। अब आते हैं चला अगले प्रश्न पर। कहता है निम्न में से कौन सी धातु अधिक तत्परता से धन आवेशित आयन बनाती है? तो चला अधिक तत्परता से धन आवेशित आयन बनाती है, इसमें गौर गौर से देखना, सोडियम है, कैल्शियम है, जिंक है, मैग्नीशियम है, ध्यान देना। यहां सोडियम है, आ, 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 यहां चला सोडियम है, आ सोडियम से चल गया चलाई कैल्शियम यहां, आ कैल्शियम से चल गलो चला जिंक, जिंक के गलो जिंक तीस, जिंक हो चला यहां, और उसके बाद चल गलो चला मैग्नीशियम में, जिंक यहां, और उसके बाद चल लो चला मैग्नीशियम। देखो यही तत्व है, सोडियम, कैल्शियम, जिंक, मैग्नीशियम। अब जब तुम गौर से देखेगा अधिक तत्परता से धन आवेश बनाता है, तो चला हमने क्या कहा अभी तुरंत बताया था कि धन आवेश वो बनाएगा, धन आवेश वो बनाएगा जिसमें के बाह्यतम कक्षा में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन होगा। और अधिक तत्परता से, तत्परता की अगर हम बात करें, ध्यान देना, तत्परता की अगर हम बात करें तो तत्परता होगा जिसके बाह्यतम कक्षा में एक होगा, अधिक तत्परता दो होगा, उससे कम तीन होगा, उससे कम। इसलिए कि जकर बाह्यतम कक्षा में एक होगा वो जल्दी से त्याग करके बाह्यतम कक्षा को स्टेबल कर लेगा और आराम से वो त्याग कर भी लेगा, क्योंकि एक एक का त्याग करना है। एक बाह्यतम कक्षा में तीन है, जल्दी त्याग कर नहीं पाएगा। इसका मतलब जो पहला कक्ष, पहला जो वर्ग है इस सब के बाह्यतम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सोडियम, क्योंकि तत्परता कितनी तत्परता से धनावेश बनाएगा, तत्परता धनावेश बनाने की, तत्परता धनावेश बनाने की। इसको अगर यहाँ नहीं दिख रहा है तो हम बोल देते हैं, लिखो तत्परता धनावेश बनाने की। बाह्यतम कक्षा में एक, दो, तीन, सबसे अधिक एक की, उससे कम दो की, उससे कम तीन की। तत्परता धनावेश बनाने की सबसे ज्यादा किसकी होगी? एक की। यानी पहला जो वर्ग होगा इसकी तत्परता सबसे ज्यादा होगी, तब आंसर हो जाएगा चला sodium is the right answer. ठीक है, क्योंकि ये पहले वर्ग का ई नहीं रहता ऑप्शन में, तब आंसर मैग्नीशियम या कैल्शियम में से कोई एक रहता, दोनों नहीं रहता। उस हिसाब से चला हम लोग बनाएँगे। अब मामला ये है चला हम सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की बात करेंगे, एक लाइन का बात, कोई झोल झाल वाला बात नहीं। और एक को मिनट बर्बाद मत करो। अगर बर्बाद करता तो अपने मम्मी पापा की तरफ देखो। हम बार बार तुमको ये याद दिलाना इसलिए चाहते हैं कि तेरे अंदर वो जोश और जुनून कहां चला गया, चला तुमको पंद्रह घंटा पढ़ना है अभी, क्योंकि करोड़ों की वैकेंसी और लाखों में नौकरियां हैं, इसलिए तोरा पंद्रह घंटा चला मेहनत करना, कोई फालतू का बात नहीं। एक भी हम हमको बहुत लोग बोले कि सर अभी यूपी में कांड हुआ उस पर वीडियो बनाइए आपका सब्सक्राइबर बढ़ जाएगा, फलना जगह ही हुआ सर उस पर काम बनाइए सब्सक्राइबर, हमको नहीं चाहिए ऐसा सब्सक्राइबर। अभी तुमको किसी कांड से कोई मतलब नहीं, दुनिया में कोई मर भी जाए तो तुम्हारा नहीं है। एक लाइन दिमाग में एडजस्ट करो। अभी तुमको सिर्फ और सिर्फ अपने मम्मी पापा के लिए जीना है और सिर्फ पढ़ाई करना है। अभी तुमको चला हम चाहें तो हंसा भी सकते हैं, हम तेरा कहें का रे ठीक है ना, हाँ, देखो, हाँ, हाँ, ठीक है जा रहा है, चला बोरा में जबे, तोरा कोई नहीं बचा सकता है। तोरा एक वो चीज बता, बचा सकता है वो है तेरा कलम। दम है तो निकाल और शुरू हो जा। कहां पे क्या हो रहा है, कोई मर रहा है तो मरने दो, क्योंकि तुम्हारा एकमात्र दोस्त है तेरे मम्मी पापा जो तेरा इंतजार कर रहे हैं। तुमको कुछ करना है, तुमको इस जहां में कुछ करके उनके लिए दिखाना है। और ये तीन महीना अगर विकास दुबे के साथ कुछ होता है तो होने दो, तुमको किसी से कोई मतलब नहीं है, चुपचाप चला पढ़ते रहो, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट, ठीक है। और कॉन्सेप्ट को एनालाइज करना शुरू कर। जितना देर तुम विकास दुबे का कांड देखेगा, जितना देर तुम, अ, फलना चिलना का कांड, कांड देखेगा, उतना देर में एक सेट रिवाइज कर लेगा। नमस्कार, मिलते हैं साढ़े सात बजे। अगर लाइव में वीडियो कट जाए तो उसका दूसरा उपाय यही है कि आप SK jha पीडीएफ जो ग्रुप बनाया हुआ है वो है एस SK jha पीडीएफ करके ग्रुप बनाया हुआ है टेलीग्राम पे, एस अलग है के अलग है, झा पीडीएफ, इससे जुड़िए। और अगर बीच में लाइन कट भी जाएगा तो हम तुरंत लाइव होंगे, और नहीं लाइव होंगे तो रिकॉर्डेड वीडियो डालेंगे, क्योंकि नेट मेरे बस की बात नहीं है। तो आप सर इस पे जुड़े रहिएगा, तुरंत तुरंत आपको इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं हम कि अभी लाइव होने में दो मिनट लगेगा, लाइव होने में पांच मिनट लगेगा, सर्वर का प्रॉब्लम है तो वो मैं तुरंत आपको डाल के बताऊंगा। तो आप इस चैनल से जरूर जुड़ें। और, अ, इसमें उन्नीस हजार एगो लड़का का है वो फेक है कंप्लीटली, और कॉल करिएगा सर कितना हम रिसीव कर पाएँगे, तो सर आप क्या कीजिए, इसी से जुड़िए और इसी का मैसेज चेक करिए कि सर क्लास का क्या हुआ, वो खट खट आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और एक बहुत सारा चैनल टेलीग्राम पे बहुत सारा आस एजुकेशन के नाम से भी चैनल बना हुआ है, आस एजुकेशन वाला चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, कभी भी मेरा चैनल हैक हो सकता है, मामला गड़बड़ होगा, आप ही का लॉस हो जाएगा। और दूसरा एक SK jha पीडीएफ करके उन्नीस हजार करके का ग्रुप बना लिया, वो फेक है, वहां पे अगर हम हैं आप तो एग्जिट कर जाइए। और SK jha टेलीग्राम जिसमें पचास हजार पचपन हजार प्लस मेंबर्स हैं, उस पर आप आके जुड़िए सर और हमारे परिवार का हिस्सा बनिए। और सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई, दूसरा कुछ नहीं। तोरा कसम है तोरा माई बाबू की, चुपचाप पढ़। Thank you very much, नमस्कार, मिलते हैं शाम में साढ़े सात बजे। Thank you very much.